हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bihari media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breaking News 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में भोजपुरी, मैथिली, मगही समेत स्थानीय भाषा में होगी प्रारंभिक कक्षाओं में पढ़ाई। जी हां, बिहार में प्रारंभिक शिक्षा की पढ़ाई अब स्थानीय भाषा में होगी। इनमें मैथिली, भोजपुरी व मगही सहित अन्य स्थानीय भाषाएं शामिल होगी। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बुधवार को बिहार विधानसभा में भोजनावकाश के बाद विभाग के बजट मांग पर चर्चा के बाद सरकार की ओर से उत्तर देते हुए ये जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि 4 मार्च को कालजयी रचनाकार फणीश्वर नाथ रेणु की शताब्दी जयंती है। मुख्यमंत्री के नेतृत्व में राज्य सरकार ने निर्णय लिया है कि महात्मा गांधी को याद करने और कालजयी रचनाकार फणीश्वर नाथ रेणु जी के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित करने और आने वाले समय में विद्यालयों में प्रारंभिक शिक्षा का माध्यम जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं, चाहे भोजपुरी है, मैथिली है, मगही है, जो स्थानीय भाषा है, उसके माध्यम से कराएंगे। उनको इसी तरीके से श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहते हैं। अगली बड़ी खबर, नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, अब साइकिल पोशाक के लिए अटेंडेंस की शर्त खत्म। सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के लिए नीतीश सरकार ने बड़ा फैसला किया है। सरकार ने शैक्षणिक सत्र 2020-21 में स्कूल के अंदर नामांकित सभी बच्चों को साइकिल, पोशाक और छात्रवृत्ति योजना की राशि देने का फैसला किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन योजनाओं के लिए पहले पचहत्तर फीसदी अटेंडेंस की अनिवार्यता थी, जिसे खत्म कर दिया गया है। सरकार किया है कि अब अटेंडेंस की बाध्यता के बगैर बच्चों को सरकारी योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, लोकल पैसेंजर के लिए अच्छी खबर, 11 जोड़ी डेमो पैसेंजर ट्रेन चलाने का फैसला। कोरोना काल के बाद ट्रेन में सफर करने वाले लोकल पैसेंजर के लिए एक अच्छी खबर है। यात्री सुविधा के लिए पूर्व मध्य रेलवे में अलग अलग रेलखंड पर 11 जोड़ी डेमो पैसेंजर ट्रेन चलाने का फैसला किया है। इन डेमो पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन अगली सूचना तक हर दिन में किया जाएगा। 5 मार्च से अगली सूचना तक पूर्व मध्य रेल के विभिन्न रेलखंड पर चलने वाली 11 जोड़ी ट्रेन इस प्रकार है। सबसे पहला दरभंगा रक्सौल दरभंगा, जो दरभंगा से दस बजकर पैंतालीस मिनट में खुलेगी और दरभंगा नौ बजे पहुंचेगी। दूसरा है रक्सौल नरकटियागंज रक्सौल, वहीं तीसरा है आपका रक्सौल सीतामढ़ी रक्सौल, चौथा है दरभंगा हरनगर दरभंगा, पांचवा है समस्तीपुर सहरसा समस्तीपुर पैसेंजर ट्रेन, वही छठा है सहरसा पूर्णिया सहरसा, सातवां है सहरसा पूर्णिया सहरसा, आठवां है सहरसा बड़हारा कोठी सहरसा, नवा में आता है बड़हारा कोठी बनमंटी बड़हारा और दसवां में आता है सहरसा पूर्णिया सहरसा और आखिरी और ग्यारह नंबर पे आता है सोनपुर पंचदेवरी सोनपुर पैसेंजर ट्रेन।
अगली बड़ी खबर, बिहार में बिना सर्वे की जमीन का मालिकाना हक जानने के लिए कमेटी का गठन, विधानसभा में नीतीश सरकार का ऐलान। जी हाँ, बिहार में टोपोलैंड और सर्वे क्षेत्र भूमि के मालिकाना हक को अब राज्य सरकार की तरफ से बनाई गई कमेटी देखेगी। विधानसभा में कल टोपोलैंड से जुड़े ध्यानाकर्षण सूचना पर जवाब देते हुए बिहार के भूमि सुधार मंत्री राम सूरत राय ने इसकी घोषणा की है। राम सूरत राय ने बताया कि सरकार ने इसके लिए एक कमेटी गठित की है। यह कमेटी तय करेगी कि गंगा किनारे टोपोलैंड का मालिकाना हक किसके पास है। अगली बड़ी खबर, बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ कांग्रेस का अनोखा प्रोटेस्ट, बैंड बाजे के साथ जुलूस निकालकर बांटी गई मिठाइयां।
जी
पेट्रोल, डीजल और सिलेंडर के दामों में हुई बेतहाशा वृद्धि और बेरोजगारी को लेकर कल कांग्रेस ने प्रोटेस्ट का अलग तरीका अपनाया। बैंड बाजे के साथ सड़क पर निकले कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने लोगों के बीच मिठाइयां बांटी और सरकार के खिलाफ विरोध जताया। विरोध मार्च के दौरान कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने ठेले पर बाइक रखकर पूरे इलाके का भ्रमण भी किया। बैंड बाजे के साथ मिठाइयां बांट रहे कांग्रेस के नेता और कार्यकर्ता जीत का जश्न नहीं मना रहे, बल्कि देश में बढ़ रही महंगाई और बेरोजगारी के विरोध में अपना प्रदर्शन कर रहे हैं। कांग्रेस के इस अनोखे विरोध प्रदर्शन से लोग भी हैरान रह गए। अगली बड़ी खबर, बिहार के आठ जिलों के सदर अस्पतालों में सिटी स्कैन की शुरुआत, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने किया शुभारंभ।
जी हाँ।
बिहार के आठ जिलों के सदर अस्पतालों में सिटी स्कैन की सुविधा शुरुआत की गई है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने शुभारंभ किया। सीजीएचएस से भी कम दर पर सिटी स्कैन की सुविधा लोगों को दी जाएगी। इस मौके पर मंगल पांडे ने कहा कि अब दूर दराज से आने वाले लोगों को सिटी स्कैन के लिए मेडिकल कॉलेजों का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। लोगों को परेशानियों को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज में यह सेवा बहाल कराई है। साथ ही मंत्री ने कहा कि सदर अस्पताल नालंदा, समस्तीपुर, भागलपुर, मुंगेर, मधुबनी, भोजपुर, रोहतास और जननायक कर्पूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल मधेपुरा में यह सुविधा बहाल की गई है। इसके साथ ही राज्य के सदर अस्पतालों में मुफ्त डायलिसिस योजना एवं डिजिटल एक्सरे की भी सुविधा देने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। उन्होंने बताया कि 31 मार्च से सभी अस्पतालों में लोगों को यह सुविधा मिलने लगेगी। अगली बड़ी खबर, राज्य में तीन महीने में ग्यारह आईटीआई का होगा निर्माण, दो साल में नहीं पूरा हो सका काम। बिहार में घोषणा के बावजूद दो साल में आईटीआई का निर्माण नहीं हो पाने का मामला कल विधानसभा में उठा। इस मामले को प्रश्नोत्तर काल में आरजेडी विधायक के भाई वीरेंद्र ने उठाया। भाई वीरेंद्र ने आरोप लगाया कि घोषणा के दो साल पूरे हो जाने के बावजूद अब तक आईटीआई का निर्माण कार्य पूरा नहीं हो पाया है, जो बताता है कि सरकार केवल घोषणा तक ही सीमित है। आईटीआई निर्माण कार्य को लेकर सदन में विभागीय मंत्री अशोक चौधरी ने जवाब देते हुए बताया कि अगले तीन महीने में ग्यारह आईटीआई का निर्माण पूरा हो जाएगा। कुछ एक जगह को छोड़कर बाकी सभी जगहों पर भवन निर्माण का कार्य प्रगति पर है और यह योजना में सरकार लगातार आगे बढ़ रही है।
मैट्रिक व इंटर के परीक्षार्थी रहे सावधान, पास कराने के नाम पर आपको ठगी का शिकार बनाने को सक्रिय है जालसाज। जी हाँ, अगर आपके बच्चों ने मैट्रिक या इंटर की परीक्षा दी है या आपने मैट्रिक और इंटर की परीक्षा दी है तो आपको ऐसे फ्रॉड से सावधान रहना होगा। जी हाँ, फ्रॉड आपको कॉल करते हैं और बताते हैं कि आपके बच्चे की कॉपी मेरे पास है, मैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के कार्यालय में कार्यरत हूँ, आपके बच्चे को गणित में महज सत्ताईस अंक मिले हैं, यदि आप अपने बच्चे का अंक बढ़वाना चाहते हैं तो मेरे खाते में दो से तीन हजार रुपये भेज दे, आपके बच्चे को फर्स्ट क्लास का मार्क्स हासिल होगा, टेबुलेशन के काम का जिम्मा मेरे पास है। ये फ्रॉड कॉलर इतने शातिर होते हैं कि भोले भाले विद्यार्थियों और उनके अभिभावकों को बातों जालों में फंसाकर अपने फर्जी खातों में दो से तीन हजार रुपये डलवा कर ठगी का शिकार बना लेते हैं और ठगे जाने के बाद भी उन्हें इस बात का अब तक एहसास नहीं होता है कि उनके साथ फ्रॉड हुआ है, जब तक परीक्षा का परिणाम नहीं आ जाता।
के आप जाता है।
जानकारी के लिए बता दें कि इस तरह के कई कॉल भागलपुर जिले के कहलगांव और आसपास के क्षेत्र में कई अभिभावकों को आ चुका है। अगली बड़ी खबर, 10 पेज में डाक विभाग बिहार के गांवों में खोलेगा एटीएम केंद्र, ग्राहकों को होगी सुविधा। जी हां, गांवों में एटीएम केंद्र खोलने के लिए डाक विभाग हर स्तर पर काम शुरू कर दिया है। होली के बाद जमीन का सर्वे होगा और गांवों में एटीएम केंद्र खोले जाएंगे। वरीय डाक अधीक्षक रंजय कुमार सिंह ने बताया कि इसके लिए हर स्तर पर कामकाज शुरू हो गया है। उन्होंने बताया कि 10 फेज में गांवों में एटीएम केंद्र खोले जाएंगे। फिलहाल गया जिले में 24 प्रखंड है और 332 पंचायतें, इन सभी पंचायतों में डाक विभाग एटीएम खोलेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के सभी जिलों में कामकाजी महिलाओं के लिए खोले जाएंगे सरकारी हॉस्टल, जाने किन शर्तों पर मिलेगी अनुमति। जी हाँ, बिहार में सरकारी और प्राइवेट संस्थाओं में काम करने वाली महिलाओं को अब आवास की समस्या से नहीं जूझना होगा। सरकार सूबे के सभी जिलों में अब सरकारी महिला छात्रावास बनाने जा रही है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की ओर से बिहार के सभी जिलों में कामकाजी महिलाओं के लिए हॉस्टल खोले जाएंगे। राजधानी पटना सहित सभी जिलों में अब महिला छात्रावास खोले जाएंगे, जिसमें सिर्फ कामकाजी महिलाओं को ही रहने की अनुमति दी जाएगी। केंद्र सरकार ने महिला विकास निगम को इसका नोडल एजेंसी बनाया है, जिसके बाद निगम ने नए सिरे से महिला छात्रावास खोलने का प्रस्ताव सभी जिलों से मांगा है। आपको बता दें कि पहले चरण में सूबे के पांच जिलों में ये हॉस्टल खोले जाएंगे, जिनमें गया, पटना, भागलपुर, दरभंगा और मुजफ्फरपुर शामिल है। अगली बड़ी खबर, पांच साल में बिहार के सभी खेतों तक पहुंचेगा पानी। जल संसाधन मंत्री बोले, शहरों तक गंगा का पानी पहुंचने का काम 48 फीसदी पूरा। जी हां, जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने विधानसभा में वित्तीय वर्ष 2021-22 का विभागीय बजट पेश किया। इसमें तीन हजार सात करोड़ रुपए स्कीम मद और एक हजार छियासठ करोड़ अट्ठासी लाख रुपए स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय मद में खर्च करने का प्रावधान रखा गया। मंत्री ने कहा कि आगामी पाँच साल में सभी खेत तक पानी पहुंच जाएगा। इसके लिए सिंचाई निश्चय योजना सूबे में शुरू कर दी गई है। इसके लिए 18 जनवरी 2021 से सर्वे का काम शुरू हुआ है, जिसे 100 दिनों में पूरा कर लिया जाएगा। इसके साथ ही मंत्री ने बताया कि गंगा जल उद्भव योजना में 48 फीसदी काम पूरा हो गया है। इसके तहत मानसून के तीनों महीनों में गंगा जल को राजगीर, गया और बोध गया तक पाइप से लाकर एकत्र किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं देने पर निजी अस्पतालों की मान्यता होगी रद्द। विधान परिषद में एक सवाल के जवाब में स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि आयुष्मान भारत के तहत मरीजों को अनुबंधित लाभ नहीं देने वाले प्राइवेट अस्पतालों की मान्यता रद्द होगी। उन्होंने कहा कि राज्य में आठ लाख तिरानवे हजार नए कार्ड निःशुल्क जारी हो चुके हैं। आयुष्मान भारत काउंसलिंग डेस्क की स्थापना प्रत्येक चिकित्सा महाविद्यालय में की गई है। करीब नौ हजार निकटतम वसुधा केंद्र और आठ सौ अड़तीस सूचीबद्ध अस्पताल में कभी भी आयुष्मान कार्ड बनवाया जा सकता है। एक मार्च 2021 से यह निःशुल्क कर दिया गया है। अगली बड़ी खबर, गंगा, बागमती, महानंदा और रातों नदी पर बनेगा बांध, आठ जिले के लोगों को बाढ़ से मिलेगी राहत। जी हां, जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने कहा कि गंगा नदी पर भागलपुर में, महानंदी नदी पर कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज व अररिया और बागमती नदी पर दरभंगा, मधुबनी में तथा रातों नदी पर सीतामढ़ी में तटबंधों का निर्माण होगा। इसके लिए लगभग 1500 करोड़ की योजना स्वीकृति की गई है। इससे बड़ी आबादी को बाढ़ से सुरक्षा मिलेगी। उन्होंने कहा कि 2020 सितंबर में पश्चिमी कोसी नहर परियोजना के बचे हुए कार्यों का कार्य आरंभ मुख्यमंत्री ने किया है। इससे जीरो पॉइंट चौसठ लाख हेक्टेयर क्षेत्र में अतिरिक्त सिंचाई क्षमता का सृजन होगा। अगली बड़ी खबर, लोजपा ने चुनाव प्रभारियों का किया ऐलान, चौधरी महबूब अली कैसर को बंगाल की जिम्मेदारी। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी ने पश्चिम बंगाल, केरल और असम में होने वाले विधानसभा चुनाव 2021 को लेकर बड़ी घोषणा की है। लोक जनशक्ति पार्टी ने पश्चिम बंगाल समेत तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव के लिए प्रभारियों का ऐलान कर दिया है। पश्चिम बंगाल, असम और केरल में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए प्रभारियों की घोषणा पार्टी के प्रधान महासचिव ने की है। लोक जनशक्ति पार्टी ने एलजेपी सांसद चौधरी महबूब अली कैसर को पश्चिम बंगाल, कुंवर आसिम खान को केरल और करम श्याम को असम का विधानसभा चुनाव प्रभारी मनोनीत किया है। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन आमंत्रित। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग ने बाल विकास परियोजना पदाधिकारी प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के पद पर भरने के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। कुल पचपन पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जो उम्मीदवार आवेदन करना चाहते हैं वो बिहार लोक सेवा आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऐसे उम्मीदवार जिनके पास किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातक की डिग्री है वो इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। इन पदों को भरने के लिए 2 मार्च को नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अब उम्मीदवार 5 मार्च से ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। 1 अप्रैल 2021 आवेदन करने की आखिरी तारीख है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार से उड़ीसा को कब अलग कर दिया गया था? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।